नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है उत्कृष्ट एकेडमी के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, उत्तराखंड पुलिस, एसआई, वन रक्षक और बंदी रक्षक और सभी समूह की परीक्षाओं के लिए दोस्तों हमने यूट्यूब पर प्रैक्टिस सेट की एक सीरीज चलाई है, जिसमें दो प्रैक्टिस सेट दोस्तों हम कर चुके हैं। यदि आपने वो प्रैक्टिस सेट नहीं देखे हैं तो दोस्तों आप लोग एक प्लेलिस्ट है उत्तराखंड यूके ट्रिपल S प्रैक्टिस set की, वहाँ पर दोस्तों आप जाकर उन दो प्रैक्टिस सेट को देख सकते हैं। और आज हम चर्चा करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट नंबर जीरो तीन की। तो चलते हैं अपने हिंदी वाले पोर्शन में। सबसे पहले पहला क्वेश्चन है दोस्तों, अलंकार से संबंधित है, अलंकार आपके सिलेबस में है। जानी श्याम को श्याम घन, नाच उठे वनमोर, ये पंक्ति आपको दी गई है, इसमें आपको दोस्तों अलंकार बताना है। यहाँ पर देखिए, यदि आप इन पंक्तियों के अर्थ की बात करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर बात हुई है कि श्याम को श्याम घन समझकर वन में मोर नाच उठे। श्याम का मतलब है दोस्तों कृष्ण, और कृष्ण के यदि रंग की बात करें तो कृष्ण का रंग दोस्तों होता है सांवला या काला बोला जाता है। और उसी तरह से जो श्याम घन है यानी काले बादल हैं वो भी काले होते हैं। और जो मोर हैं, मोर दोस्तों उनको भ्रम हो गया है श्याम पर श्याम घन का। तो यहाँ पर दोस्तों भ्रम की स्थिति आपको दिखाई दे रही है। तो जहाँ पर एक वस्तु कर दूसरी वस्तु का भ्रम हो जाए तो वहाँ पर दोस्तों हमारा अलंकार होता है भ्रांतिमान अलंकार। तो ऑप्शन बी दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा, भ्रांतिमान अलंकार। यहाँ पर दोस्तों जो श्याम है, श्याम पर श्याम घन की भ्रांति हो रही है मोरों को। अगला देखिए, बाहर मूसलाधार बारिश हो रही है, अर्थ के आधार पर किस प्रकार का वाक्य है? बाहर मूसलाधार बारिश हो रही है, दोस्तों ये वाक्य है हमारा किस प्रकार का? विधानवाचक वाक्य है। ऑप्शन सी दोस्तों इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। जहां पर भी दोस्तों वाक्यों में किसी क्रिया के गठित होने या किसी सूचना का उल्लेख मिले, या तो किसी क्रिया के संपन्न होने का पता चले या कोई सूचना मिले, कोई इंफॉर्मेशन मिले, वहाँ पर दोस्तों उन वाक्यों को अर्थ के आधार पर विधानवाचक वाक्य कहा जाता है। और विधानवाचक वाक्यों के साथ में इन्हीं को दोस्तों सकारात्मक, निश्चयवाचक या कथनात्मक वाक्य भी कहते हैं। तो दो का आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन सी विधानवाचक। अगला देखिए तीसरा क्वेश्चन, अष्टछाप का जहाज किसे कहा जाता है? अष्टछाप दोस्तों पहले बात करते हैं अष्टछाप की। ये अष्टछाप आठ कवियों का समूह था जो कि भक्ति काल से संबंधित है, और भक्ति काल में भी दोस्तों कृष्ण मार्ग की जो शाखा थी उससे संबंधित ये अष्टछाप समूह था। और अष्टछाप का जहाज का मतलब है कि जो अष्टछाप के अंदर सबसे प्रमुख कवि हैं वो दोस्तों कौन हैं? ऑप्शन डी सूरदास हैं। इन्हीं को कहा जाता है अष्टछाप का जहाज। और सूरदास दोस्तों आपको पता होना चाहिए, सूरदास कृष्ण भक्ति शाखा के कवि हैं और इन्होंने ब्रज भाषा में अधिकतर अपने साहित्य की रचना की है और इनके गुरु का नाम वल्लभाचार्य था। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछे जाते हैं। तो अष्टछाप का जहाज क्या है, कौन है? सूरदास जी हैं। और अष्टछाप आठ कवियों का समूह था जो कि भक्तिकाल की कृष्ण मार्गी शाखा से जुड़ा हुआ था। अगला देखिए चौथा क्वेश्चन, जैसे ही सूर्योदय हुआ तारे अदृश्य होने लगे, वाक्य किस प्रकार का है? जैसे ही सूर्योदय हुआ तारे अदृश्य होने लगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, जब भी जैसे और इस प्रकार से यदि इस वाक्य को पूरा पढ़ेंगे तो इस वाक्य इस प्रकार से होगा, जैसे ही सूर्योदय हुआ वैसे तारे अदृश्य होने लगे। तो इस प्रकार से दोस्तों कंडीशन जब भी आपको दिखाई दे, जैसे वैसे, जहाँ वहाँ, जब तब, जो सो, तो ऐसी कंडीशन दोस्तों आती है कहाँ पर? मिश्र वाक्यों में। तो इसका सही उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन सी मिश्र वाक्य। और मिश्र वाक्य में दोस्तों दो परस्पर जो वाक्य होते हैं एक दूसरे पर आश्रित होते हैं। अगला देखिए, निम्नलिखित में कौन सा तुर्की शब्द नहीं है? आपको बताना है कि कौन सा तुर्की नहीं है। कालीन दोस्तों तुर्की है, मुगल तुर्की है, सौगात भी तुर्की है। गुनाह की बात करें दोस्तों, गुनाह तुर्की नहीं है बल्कि गुनाह शब्द फारसी मूल का शब्द है, या आप बोल सकते हैं दोस्तों ये ईरानी मूल का शब्द है, फारसी या ईरानी। अगला देखिए छठा क्वेश्चन, मात्रा या उच्चारण काल के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? आपको पूछा गया है कि यदि आप मात्रा की बात करें या उच्चारण काल के समय की बात करें तो स्वर कितने प्रकार के होते हैं। तो इस आधार पर स्वरों की संख्या दोस्तों कितनी होती है? इस आधार पर स्वरों की संख्या होती है तीन। कौन कौन से? ह्रस्व स्वर, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। ह्रस्व स्वर यानी दोस्तों जिनमें एक मात्रा का समय लगता है या कम समय लगता है। दीर्घ स्वर का मतलब है जिनके उच्चारण में दो मात्रा का समय लगता है या ह्रस्व स्वरों की तुलना में ज़्यादा समय लगता है। और प्लुत का मतलब है जिनके उच्चारण में दोस्तों तीन मात्रा का समय लगता है। और ह्रस्व की बात करें तो अ, ई, उ, री, ये जो छोटे वाले हैं अ, ई, उ, री, दोस्तों ये चार आते हैं ह्रस्व स्वर के अंदर। बाकी जितने भी बचे हुए स्वर हैं अंग और आह को छोड़कर दोस्तों वो दीर्घ में शामिल होते हैं और प्लुत स्वर का प्रयोग दोस्तों हिंदी में नहीं किया जाता। तो इसका सही आंसर हमारा हमारा हो जाएगा ऑप्शन बी तीन। अगला देखिए, निम्न में कौन सा फारसी शब्द है?
आपको बताना है कि कौन सा फारसी शब्द है। अब बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले अचार की, तो अचार पुर्तगाली शब्द है, ये तो होगा नहीं। केले, केला और आम की बात करें, ये तद्भव शब्द है, ये तद्भव है। केले का दोस्तों जो तत्सम रूप होगा वो होगा कदली, कदली। और आम का तत्सम रूप दोस्तों होगा आम्र। और इन्हीं का रूप बदलकर दोस्तों बने हैं ये तद्भव शब्द, केला और आम, ये तद्भव हैं। अचार की बात की, अचार पुर्तगाली है। अंगूर की बात करेंगे दोस्तों, अंगूर हमारा कैसा शब्द है? फारसी या ईरानी शब्द है, तो इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला देखिए, आकाश कुसुम होना का अर्थ है। आकाश कुसुम होना का दोस्तों अर्थ होता है नामुमकिन कार्य करना, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। अगला देखिए, कौन सा सुमेलित कथन नहीं है? हिंदी भाषा में वचन के कितने प्रकार होते हैं? दो प्रकार होते हैं, बिल्कुल सही है, एक वचन और बहुवचन। संस्कृत में तीन होते हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, याद रखना आपको। कारक चिन्हों की संख्या आठ होती है, बिल्कुल सही है। अर्थ के आधार पर वाक्यों के प्रकार आठ होते हैं, बिल्कुल सही है। रचना और बनावट के आधार पर शब्दों के प्रकार दोस्तों पांच नहीं होते बल्कि तीन होते हैं। यहाँ पर तीन होना चाहिए था, ऑप्शन डी दोस्तों हमारा सुमेलित नहीं है। और रचना बनावट के आधार पर शब्द कौन से होते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। तीन, एक पहला रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योगरूढ़ शब्द। दोस्तों रचना बनावट के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़, यौगिक और योगरूढ़। अगला देखिए, किस वाक्य में क्रिया, किस वाक्य में क्रिया का वर्तमान काल में प्रयोग किया गया है। पहला देखिए, उसने फल काल लिए थे। दोस्तों क्रिया भूतकाल की है लेकिन पूरी हो चुकी है, तो पूर्ण भूतकाल इसका आंसर होगा। वह तुम्हारा पत्र पढ़ता होगा। अब यहाँ देखिए दोस्तों, पढ़ता ये वर्तमान की क्रिया है और होगा का इस्तेमाल हुआ है, तो जब भी वर्तमान की क्रिया के साथ में होगा आए तो दोस्तों होता है तब संदिग्ध वर्तमान, संदिग्ध वर्तमान। अगला देखिए, उसने उपन्यास पढ़ा होगा। पढ़ा दोस्तों क्रिया का भूतकाल रूप है और भूतकाल के साथ में होगा का प्रयोग हुआ है, तो हमारा दोस्तों ये हो जाएगा संदिग्ध भूतकाल। क्रिया भूतकाल की है लेकिन होगा का प्रयोग है तो संदिग्ध भूतकाल। उसने किताब पढ़ी है, क्रिया दोस्तों भूतकाल में है लेकिन भूतकाल की क्रिया के साथ में है का प्रयोग हुआ है, तो दोस्तों हमारी क्रिया हो जाएगी आसन्न भूतकाल। तो पहले में पूर्ण भूतकाल, दूसरे में पढ़ता होगा, देखिए क्रिया वर्तमान की है और होगा का प्रयोग है तो संदिग्ध वर्तमान। पढ़ा होगा दोस्तों इसमें हो जाएगा संदिग्ध भूतकाल, और उसने किताब पढ़ी है ये हो जाएगा दोस्तों हमारा संदिग्ध नहीं सॉरी आसन्न भूतकाल। अगला देखिए, प्रिय विशेषण के साथ प्रयुक्त होने वाली संज्ञा नहीं है। प्रिय दोस्तों एक प्रकार का विशेषण है, गुणवाचक विशेषण है। अब ये बोल रहा है कि ये किसके साथ प्रयुक्त नहीं हो सकता। विषय के साथ दोस्तों ये प्रयुक्त हो सकता है, प्रिय विषय।
कवि के साथ भी हो सकता है प्रिय कवि, मित्र के साथ भी हो सकता है प्रिय मित्र, बैरी के साथ दोस्तों इसका इस्तेमाल नहीं हो सकता क्योंकि ये दोस्तों आपस में उल्टे हैं, प्रिय बैरी दोस्तों कभी नहीं होता, तो इसके साथ में ये आएगा नहीं, तो ऑप्शन डी दोस्तों हमारा सही उत्तर हो जाएगा, प्रिय का इस्तेमाल इसके साथ में नहीं हो सकता। अगला देखिए, विद्यारंभ में कौन सी संधि है? सिंपल सा क्वेश्चन है, विद्याधन आरंभ, आ के बाद आ बराबर दोस्तों होता है आ, और संधि हमारी हो जाएगी दीर्घ संधि। ऑप्शन ए दोस्तों इसका सही उत्तर है। अगला देखिए, निम्नलिखित में समूहवाचक शब्द नहीं है। कौन सा समूहवाचक शब्द नहीं है आपको बताना है। देखिए पुंज दोस्तों समूहवाचक शब्द है, ये किरणों के लिए आता है, किरणों का पुंज यानी किरणों का समूह। काफिला भी दोस्तों समूहवाचक शब्द है, काफिला यात्रियों का काफिला। अगला देखिए रेवड़, रेवड़ भी दोस्तों भेड़ बकरियों के लिए आता है, उनके रेवड़ की बात होती है तो रेवड़ का मतलब समूह होता है। चाबी देखिए दोस्तों, चाबी समूहवाचक संज्ञा शब्द या समूहवाचक शब्द नहीं है, तो ऑप्शन ए हमारा दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, राजभाषा अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए उन्नीस सौ तिरसठ, नाइनटीन सिक्सटी थ्री में दोस्तों ये पारित हुआ, लेकिन ये लागू दोस्तों हुआ 26 जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को। ये भी आपको याद रखना है, लागू ये पैंसठ में हुआ लेकिन दोस्तों अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ का है। अगला देखिए, कौन सी पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है? पूर्वी हिंदी की बोली कौन सी नहीं है? अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी दोस्तों ये तीन बोलियां पूर्वी हिंदी की हैं, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी। तो हमारे पास राइट आंसर दोस्तों आएगा ऑप्शन बी बुंदेली। बुंदेली पूर्वी हिंदी की नहीं है, बल्कि दोस्तों बुंदेली पश्चिमी हिंदी की या पश्चिमी हिंदी उपभाषा की बोली है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा बुंदेली। और पूर्वी की दोस्तों तीन है, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, आपको याद रखना है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अघोष वर्ण है? अ की बात करेंगे दोस्तों, अ स्वर है, स्वर सारे के सारे सघोष होते हैं, तो ये विकल्प वैसे ही कट गया है। अब ह की बात कर रहे हैं दोस्तों, ह ऊष्मीय के अंदर सघोष होता है, तो ये विकल्प भी कट जाएगा। जौ की बात करते हैं दोस्तों, जौ चौ का चौ छ जौ तीसरा वर्ण है और तीसरा चौथा पांचवा सघोष होते हैं, तो दोस्तों ये विकल्प भी कट जाएगा। ऑप्शन डी देखिए, ये जो दोस्तों दंती वाला सौ है ये ऊष्मीय के अंदर आता है दोस्तों और ये होता है अघोष, तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी दंत्य सौ। अगला देखिए, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले बहुव्रीहि की, तो बहुव्रीहि लिखा जाता है दोस्तों इस प्रकार से, बहुव्रीहि, बहुव्रीहि। त्योहार की बात करेंगे दोस्तों, त्योहार में औ की मात्रा नहीं आएगी, ओ की मात्रा आएगी, त्योहार। न्योछावर में भी दोस्तों ओ की मात्रा आएगी, न्योछावर।
ओ की मात्रा आएगी। और वेश्या की बात करेंगे दोस्तों, ये बिल्कुल सही है, ये सही लिखा हुआ है, इसमें एक ही मात्रा आती है। कई बार दोस्तों इसमें दो मात्रा लगा देते हैं हम गलती से, लेकिन शुद्ध वर्तनी में एक ही मात्रा आएगी। तो बहुव्रीहि इस प्रकार से होगा, त्योहार में ओ की मात्रा, न्योछावर में भी ओ की मात्रा दोस्तों आएगी। अगला देखिए, दो विपरीतार्थी शब्दों के बीच में किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है। जब दोस्तों आप दो विलोम शब्दों को आपस में लिखते हैं तो उनके बीच में दोस्तों आता है कौन सा चिन्ह, योजक चिन्ह, ऑप्शन सी। और योजक चिन्ह को दोस्तों हाइफन भी कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। जैसे आप दिन और रात को एक साथ लिखेंगे तब दोस्तों इन दोनों के बीच में एक चिन्ह आएगा और इस चिन्ह को बोलते हैं योजक या हाइफन चिन्ह। यदि आप लोग काला सफ़ेद लिखना है तो काला, इसके बाद हाइफन, फिर दोस्तों आप लिखेंगे सफ़ेद। तो ऑप्शन सी दोस्तों इसका सही उत्तर है योजक चिन्ह। अगला देखिए, प्रेमचंद्र का उपन्यास नहीं है। प्रेमचंद्र का उपन्यास दोस्तों कौन सा नहीं है? रंगभूमि इनका उपन्यास है, सेवा सदन भी है, कर्मभूमि भी है। ऑप्शन ए की बात करते हैं, जन्मभूमि इनका उपन्यास नहीं है। और बाकी दोस्तों इनका जीवन परिचय आप लोग पढ़ लीजिएगा। इनके जन्म की बात करते हैं तो इनका जन्म दोस्तों हुआ था 31 जुलाई 1880 को, और जगह दोस्तों थी वाराणसी का जो एक लमही गांव पड़ता है वहाँ पर इनकी, उनका जन्म हुआ था। और मृत्यु की बात करें दोस्तों 8 अक्टूबर 1936 को इनकी मृत्यु हो गई थी वहीं बनारस में। तो ये भी आपको याद रखना है, जन्म है 31 जुलाई 1880 और मृत्यु की बात करेंगे तो 8 अक्टूबर 1936 में। अगला देखिए, माखनलाल चतुर्वेदी को हिम तरंगिणी के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार किस वर्ष दिया गया? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका सही उत्तर दोस्तों हमारा होगा ऑप्शन सी 1955 में। माखनलाल चतुर्वेदी को दोस्तों हिम तरंगिणी कृति के लिए वर्ष 1955 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और एक चीज़ आपको याद रखनी है, जो ये हिम तरंगिणी कृति है दोस्तों, ये हिंदी भाषा की पहली कृति है जिसको साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो हिंदी की पहली कृति जिसको साहित्य अकादमी मिला था वो दोस्तों थी हिमतरंगिणी। यदि आपको ये पूछा जाए कि हिंदी के पहले कवि कौन से हैं जिनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था, तो तब दोस्तों आपका आंसर होगा माखनलाल चतुर्वेदी। और ईयर क्या था? 1955, 1955। और साहित्य अकादमी पुरस्कारों की दोस्तों शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ चौवन में, पहली बार घोषणा हुई थी और 55 से दोस्तों इनको देना शुरू किया गया था। तो ये दोस्तों 20 के हिंदी के 20 क्वेश्चन हैं, बाकी आप उत्तराखंड के क्वेश्चन देखिए।
हेलो नमस्कार, आप सभी का मैं पंकज जोशी उत्कृष्ट एकेडमी के यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अभी आप लोगों ने दोस्तों यानी कि हिंदी के जो 20 महत्वपूर्ण प्रश्न थे उस पर सुभाष सर के साथ चर्चा की। बाकी आगे के जो उत्तराखंड के 40 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उस पर मैं विस्तार से चर्चा करने वाला हूं। चलिए शुरुआत की जाए। यहाँ पर 21वां प्रश्न था, सोशल क्लब की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो आपके पास ऑप्शन में थे यहाँ पर, यानी कि ऑप्शन ए 1903, 1909, 1900, सॉरी 1870, 1871। इसका राइट आंसर हो जाता यानी कि ऑप्शन बी 1909 में। तो 1909 में दोस्तों ये सोशल क्लब स्थापित किया गया था। इसके अलावा यहाँ पर और भी बहुत सारे क्लब स्थापित हुए, जैसे आपका ऑप्शन ए में जो दिख रहा है, ऑप्शन ए में 1903 में यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है यानी कि हैप्पी क्लब। तो इस दौरान दोस्तों हैप्पी क्लब को जो है स्थापित किया गया था। 1870 की बात करें तो 1870 में डिबेटिंग क्लब स्थापित किया गया था। ये एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, डिबेटिंग क्लब। तो 1870 में डिबेटिंग क्लब स्थापित हो चुका था। और इसके अलावा 1871 की बात करें तो 1871 में दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट समाचार पत्र निकला था, यानी कि अल्मोड़ा समाचार पत्र। तो ये चार तिथियां हैं 1903 में, यानी कि हैप्पी क्लब, 1909 में हमारा सोशल, सोशल क्लब, 1870 में डिबेटिंग क्लब और फिर 1871 में अल्मोड़ा अखबार निकला था। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है बाईसवां क्वेश्चन, अशोककालीन शिलालेख ये किस भाषा का शिलालेख है? ऑप्शन में था ए प्राकृतिक भाषा, बी संस्कृत भाषा, सी पाली, डी ब्राह्मी। आप लोग अपने जवाब भी देते रहें और बाकी वैसे नॉर्मली आप सुनते रहें और साथ साथ में जो मैं इंपॉर्टेंट समझा रहा हूँ उसको नोट करते रहें, तो आपका बढ़िया सा काम इसमें निकलता रहेगा। अशोककालीन शिलालेख की अगर भाषा की बात करें दोस्तों, या थोड़ा सा ये गड़बड़ हो गया है, यानी कि प्रश्न का मूड गलत हो गया है। अशोककालीन तो बहुत सारे शिलालेख है, लेकिन ये अशोककालीन काल से शिलालेख की हम लोग अगर बात माने, है ना, क्वेश्चन वैसे गड़बड़ है, तो अशोककालीन जो काल से शिलालेख है उसकी भाषा कैसी है? तो इसकी भाषा दोस्तों यानी कि ऑप्शन ए प्राकृत भाषा है, जबकि इसकी जो लिपि है वो लिपि इसकी दोस्तों ब्राह्मी लिपि है। तो ये अशोक का जो है कालसी में dehradun जिले के अंतर्गत एक शिलालेख है और सबसे उत्तरी शिलालेख उत्तर का इसकी राजधानी का बाउंड्री माना जाता है। तो इसकी प्राकृतिक भाषा याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है तेईसवां, कुमाऊं परिषद का कांग्रेस में विलय कब हुआ था? तो ऑप्शन में आपका 1926 है, 1916 है, 1914, 1912। तो इसका राइट आंसर हो जाता है आपका यानी कि 1926 में। नॉर्मली आप सभी लोग जानते हैं कि जो कुमाऊं परिषद है ये दोस्तों 1916 में स्थापित की गई थी और मोस्ट इंपॉर्टेंट थी। 1916 में जब इसकी स्थापना की गई तो इसके साथ साथ दोस्तों इसके जो है छह अधिवेशन हुए जो बड़े इंपॉर्टेंट माने जाते हैं उत्तराखंड के इतिहास में, क्योंकि ये छह अधिवेशनों की इतनी बड़ी भूमिका रही कि इन्होंने जो है उत्तराखंड में एक तो जो कुली बेगार जैसी प्रथाएं थी इसका मुद्दा उठाया और कुली बेगार जैसी प्रथा को समाप्त करवाने में भूमिका निभाई। इसके अलावा जो जंगलात समस्या यहाँ पर चल रही थी, इस जंगलात समस्या को समाधान के लिए बहुत बड़े इस कुमाऊं परिषद के अधिवेशनों में जो है आ, कदम उठाए गए। तो दोस्तों इसे जो है 1926 में बाद में फिर इसे विलय कर दिया था। इसके अलावा दोस्तों अगर हम लोग बात करें यहाँ पर 1914 की, तो 1914 में यहाँ पर होम रूल लीग की स्थापना हुई थी। और अगर हम लोग बात करें 1912 की, तो 1912 में यहाँ पर कांग्रेस की शाखा स्थापित हुई थी। ये मैंने तेईसवां प्रश्न आपको बताया। चौबीसवें प्रश्न की बात करें तो यहाँ पर पूछा है कि नमक सत्याग्रह के दौरान अल्मोड़ा के नगर पालिका भवन पर किसके नेतृत्व में तिरंगा फहराया गया था? ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ से लगातार क्वेश्चन बनते, बन भी रहे हैं इस समय। अगर हम लोग दोस्तों यहाँ की बात करें, ये जो नमक सत्याग्रह, तो नॉर्मली सबसे पहले बात आती है कि जो नमक सत्याग्रह था ये हमारा 1930 में महात्मा गांधी जी का यानी कि संपूर्ण भारत में एक बहुत ही बड़ा मूवमेंट चला हुआ था और इस आंदोलन में पूरे भारत में गांधी जी का समर्थन किया गया। तो अगर मैं उत्तराखंड की बात करूं तो उत्तराखंड से भी इस नमक सत्याग्रह के दौरान यहाँ के लोगों ने बढ़ चढ़कर गांधी जी का समर्थन किया। उत्तराखंड में अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर जो है दोस्तों ये शुरुआत लगभग 25 मई से हो गई थी। 25 मई 1930 की जो तिथि है ये बड़ी इंपॉर्टेंट यादगार तिथि रहती है। असल में इस तिथि को दोस्तों हुआ क्या था, क्या था कि इन लोगों ने एक प्रस्ताव पारित किया था यहाँ पर और निर्णय लिया था कि जो ये क्या कहते हैं नगर पालिका है अल्मोड़ा में, तो नगर पालिका भवन में हम लोग क्या करेंगे, अंग्रेजों का तिरंगा जो है, इन अंग्रेजों का जो झंडा है इसे गिराकर जो है अपना तिरंगा वहाँ पर स्थापित करेंगे। तो ये निर्णय लिया गया। लेकिन इस निर्णय को जो लेने वाले शख्स थे उनमें मोस्ट इंपॉर्टेंट जो भूमिका थी, एक तो मोहनलाल जोशी जी थे, मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, याद रखिएगा इस दौरान के दो, जो दो शख्स थे, एक हमारे मोहनलाल जोशी जी थे और दूसरे थे शांतिलाल चतुर्वेदी। तो दूसरे शांतिलाल चतुर्वेदी थे। और दोस्तों इनका जो ये सपना था, इस समय जब ये मूवमेंट किया गया था तो इनको दोस्तों यहाँ पर गिरफ्तार किया गया और कहा जाता है कि जो मोहनलाल जी है, यहाँ पर जो गोरखा सैनिक जो अंग्रेजी सेना में शामिल थे, उन्होंने गोरखाओं ने खोखरी से मोहनलाल की रीढ़ पर वार कर दिया था और ये यहीं पर घायल हो गए थे। और बाद में दोस्तों कहा जाता है कि इनका देहांत भी इसी चोट की वजह से हुआ था। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे लाला लाजपत राय जी की स्टोरी है, वो भी चोटिल हो गए थे और कुछ समय बाद जो है उनका भी देहांत हो गया था। तो ये दोनों के दोनों जब ये गिरफ्तार हुए और चोटिल हुए तो उसके बाद इस मूवमेंट को महिलाओं ने पकड़ा, अर्थात महिलाओं ने जिम्मेदारी ली कि हम लोग जो है इस अल्मोड़ा नगर पालिका भवन पर तिरंगा फहराएंगे। तो यहीं पर दोस्तों इसका जो राइट आंसर था ये विष्णु देवी जो शाह है, इनके नेतृत्व में इसमें शामिल थी कुंती वर्मा भी थी, इसमें शामिल मंगला देवी थी। गौरा देवी जी को अगर आप छोड़ दें, गौरा देवी जी का योगदान हमारा चिपको मूवमेंट में है। तो ये तीन महिला तो ये है। इसके अलावा मैं अगर और महिलाओं की बात करूँ तो यहाँ पर आपको याद रखना है इसी दौरान एक भागीरथी वर्मा जी थी, भागीरथी वर्मा ये इसमें शामिल थी। इसके अलावा जीवंती देवी इसमें शामिल थी, ये याद रखिएगा कैरेक्टर आते। जीवंती देवी के अलावा दोस्तों इसमें रेवती देवी, ये सारी की सारी वो महिलाएं थी, विष्णु देवी, कुंती, मंगला, भागीरथी, जीवंती, रेवती, जिन्होंने नगर पालिका में तिरंगा फहराने के लिए सभी महिलाओं के साथ एकत्रित होकर गई और विष्णु देवी शाह के नेतृत्व में तिरंगा फहराए। अर्थात इसी दौरान दोस्तों विष्णु देवी शाह जेल जाने वाली भी प्रथम महिला मानी जाती है उत्तराखंड से। तो एक ये मूवमेंट था, इसके बारे में मैंने आपको थोड़ा सा बताया, बाकी दोस्तों इसे डिटेल से आप लोग खुद भी पढ़ सकते हैं। पच्चीसवां देखिए, प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा ने उत्तराखंड राज्य की घोषणा कब की थी? ऑप्शन में देखिए पंद्रह अगस्त यानी कि उन्नीस सौ चौरानवे, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पिचानवे, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छियानवे या फिर इनमें से कोई नहीं।
इसका राइट आंसर हो जाता है आपका यानी कि ऑप्शन सी, अगर आप लोगों को मालूम होगा कि 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को। देखिए दोस्तों, अगर हम उत्तराखंड राज्य की घोषणा की बात करें तो बहुत पहले से लगातार आज़ादी के बाद मूवमेंट चल रहा था कि भाई उत्तराखंड राज्य को अलग राज्य का दर्जा दिया जाना चाहिए। लेकिन उन्नीस सौ चौरानवे के आसपास आते आते उत्तराखंड में कुछ ऐसी घटनाएँ घटित जिनमें से मसूरी कांड हो गया या आपका रामपुर तिराहा कांड हो गया या जो जो भी ये इस दौरान कांड हुए उन्नीस सौ चौरानवे पचानवे में, तो इस वजह से पूरे उत्तराखंड ही नहीं बल्कि पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था इस इन घटनाओं ने। बहुत सारा अत्याचार हुआ उत्तराखंड की प्रजा के साथ, उत्तराखंड की जनता के साथ। ऐसे में दोस्तों फिर मजबूरन होकर सेंटर पर प्रेशर पड़ा, तो इस दौरान जो प्रधानमंत्री थे एच डी देवगौड़ा, इन्होंने बाकायदा दोस्तों पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को लाल किले से घोषणा की थी कि उत्तराखंड जो है एक अलग राज्य बनेगा। अब जब ये अलग राज्य बनना था तो इसकी भाई प्रोसेसर होता है, आप सभी लोग जानते हैं। तो इसमें दोस्तों याद रखिएगा एक जो है विधेयक लाया गया और ये विधेयक जो है 27 जुलाई सॉरी 2000 को, 27 जुलाई 2000 को ये जो विधेयक लाया गया था इसका नाम था यानी कि उत्तर प्रदेश पुनर्गठन पुनर्गठन विधेयक। तो उत्तर प्रदेश पुनर्गठन जो विधेयक डैश 2000 के नाम से विधेयक आया था, इस विधेयक को दोस्तों जब लोकसभा में रखा गया था तो लोकसभा में इसको मंजूरी मिली थी, कब मिली थी तो आप सभी लोग जानते हैं, यानी कि 1 अगस्त 2000 ईस्वी को ये लोकसभा से पारित हुआ, जबकि 10 अगस्त, ये नॉर्मल सी चीज़ है जो आपको आनी चाहिए, 2000 को इसे राज्यसभा ने अपनी मंजूरी दे दी। और फिर अब बचा क्या था जब लोकसभा राज्यसभा, तो अब राष्ट्रपति के साइन, और फिर 28 अगस्त को दोस्तों यानी कि राष्ट्रपति की जो है इस पर मुहर लग गई और उत्तराखंड राज्य बनकर सामने आ गया 9 नवंबर 2000 को। तो ये एक स्टोरी थी इसके पीछे, उत्तराखंड राज्य बनने के पीछे, बाकी बहुत सारी चीज़ें आप खुद भी पढ़ लीजिएगा। छब्बीसवां प्रश्न देखिए कि निम्नलिखित में से किस श्रेणी में जीवाश्म नहीं मिलते हैं, यानी कि यहाँ पर जो है कुछ हिमालय दिए गए हैं, तो मध्य हिमालय, बाह्य हिमालय, बृहत हिमालय, ट्रांस हिमालय। तो नॉर्मली अगर आप लोग उत्तराखंड देखेंगे तो उत्तराखंड से हमारे पास ये चार हिमालय गुजरते हैं, जैसे बृहत हिमालय, ट्रांस हिमालय, बृहत हिमालय, इसके अलावा हमारा मध्य हिमालय और अंत में शिवालिक हिमालय। तो जो शुरू के आपको ये तीन हिमालय दिख रहे हैं ये दोस्तों यानी कि कायांतरित हो चुके हैं, मतलब ये इतने पुराने हो चुके हैं कि इनमें अब फॉसिल्स नहीं पाए जाते, जीवाश्म नहीं पाए जाते। परंतु जो हमारे पास जो ये शिवालिक हिमालय, ये नवीन हिमालय, इन सभी में नदियों के द्वारा लाए गए अवसादों से निर्मित हुआ है, जिस कारण इसमें जीव जंतु, पेड़ पौधे आदि इस हिमालय में अभी भी जो है इनका वजूद है, इसीलिए इस शिवालिक हिमालय में यानी कि बाह्य हिमालय में जीवाश्म पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, सत्ताईसवां क्वेश्चन है और इसमें पूछा है कि राज्य में पशु चारा किस वृक्ष से प्राप्त होता है। तो ऑप्शन में चीड़ है, बांज है, देवदार है, सागौन है। तो राइट आंसर सिंपल सा है, जो पहाड़ के लोग वो जानते हैं कि बांज की जो पत्तियां है वो पशुओं के लिए उत्तराखंड में चारे के रूप में इस्तेमाल की जाती है। बाकी चीड़ की पत्तियां खासतौर से पशुओं के नीचे बिछाने के लिए प्रयोग की जाती हैं। देवदार भी बाकी सागौन की आप लोग जानते ही है। अट्ठाईसवां प्रश्न देखिए कि निम्न में हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा किसके द्वारा दिया गया? यहाँ पर आपसे सारे के सारे महान कैरेक्टर पूछे, चंडी प्रसाद भट्ट, गौरा देवी, सुंदरलाल बहुगुणा या फिर उपयुक्त सभी। तो इनमें से दोस्तों आपको राइट आंसर का अगर जवाब देना होगा, ये बहुत ही ये एग्जाम में भी पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर ये क्या हो गया, इसका राइट आंसर आपका हो जाता है यानी कि ऑप्शन सी सुंदरलाल बहुगुणा जी। और इन्हीं के द्वारा दोस्तों जो है हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा दिया गया था। बाकी चंडी प्रसाद भट्ट जी ने भी अपना बहुत बड़ा योगदान दिया है। अगर मैं थोड़ा थोड़ा नॉर्मल इनके जन्म के, मैं हर वीडियो में आपको समझाता आया हूँ, जितने भी हमारे, जितने भी हम लोग सॉल्यूशन वीडियो लेकर आ रहे हैं। अच्छा, मैं एक इस वीडियो के माध्यम से ये बात भी आपके बीच रखना चाहूँगा कि उत्कृष्ट एकेडमी के द्वारा दोस्तों आप सभी के लिए स्पेशली इसी तरह की जो ये हम लोग प्रैक्टिस पेपर का सॉल्यूशन अभी आपको यूट्यूब के माध्यम से ला रहे हैं, ये हमारा आपको ऐप में भी मिलेगा। यानी उत्कृष्ट एकेडमी का अगर आप ऐप डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पर हमारा कोर्स चल रहा है स्पेशली प्रैक्टिस पेपर का मंथली कोर्स, जिसमें हम लोग जो है आपको 14 पेपर मंथली में प्रोवाइड करते हैं। और ये जो 14 पेपर हैं ये एक दिन पेपर होता है और दूसरे दिन इसका सॉल्यूशन वीडियो रहता है। ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन दोनों ये बैच चल रहा है। अगर आप ऑनलाइन कोर्स लेना चाहते हैं तो आपको जो है हर मंथली 14 वीडियो प्लस उसके साथ 14 सॉल्यूशन वीडियो इस प्रकार की मिलेगी। आप ऑफलाइन आना चाहते हैं तो प्रत्येक दिन हमारा जो है पेपर प्लस अगले दिन सॉल्यूशन भी यहाँ पर चल रहा है, तो आप लोग जरूर देखिएगा इसे भी दोस्तों। बाकी यहाँ पर अगर हम बात करें चंडी प्रसाद भट्ट जी की, तो चंडी प्रसाद भट्ट की अगर जन्म की बात करें तो 23 जनवरी 1934 को, बार बार मैं वीडियो में समझा रहा हूँ, गोपेश्वर में जो है ये जन्मे थे। और अगर हम लोग बात करें सुंदरलाल बहुगुणा की तो नॉर्मली आप सभी लोग जानते हैं 9 जनवरी 1927 को, बाकी 21 मई 2021 को इनका देहांत हुआ। गौरा देवी के जन्म की बात करें तो 1925 में लाता गांव में इनका जन्म हुआ था और उन्नीस सौ इक्यानवे में गौरा देवी का देहांत हो गया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में पूछा है कि विक्टोरिया क्रॉस विजेता दरबान सिंह नेगी, नेगी का संबंध है या मतलब यहाँ से संबंधित असंगत है। तो पहला देखिए कि एक बटा उनचालीस बटालियन या वन ली गढ़वाल राइफल बटालियन से संबंधित थे, बिल्कुल राइट है। जन्म की बात करें तो कड़ाकोटी पट्टी ना, नारायण बगड़ गांव कफड़ातीर बिल्कुल राइट आंसर है। 1915 में विक्टोरिया क्रॉस सम्मान इनको प्राप्त हुआ था, तो ये दोस्तों रॉन्ग हो जाएगा। इनको 1915 में नहीं बल्कि इनको सबसे पहला देश का जो विक्टोरिया सम्मान था वो इन्हें 1914 में सबसे पहला इनको मिला था दोस्तों। यानी कि विक्टोरिया सम्मान प्राप्त करने वाले ये पहले शख्स हैं और 1914 में इनको ये सम्मान दोस्तों प्राप्त हुआ था। इसके अलावा दोस्तों अगर जन्म की बात करें तो नवंबर अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में इनका जन्म हुआ था और पौड़ी गढ़वाल में जो ये ऊपर लिखा है यहाँ पर बिल्कुल इनका ये जन्म हुआ था। बाकी दोस्तों इनकी देहांत की बात करें तो 1950 ईस्वी में इनका देहांत हुआ था, है ना। नॉर्मली आप लोग जानते हो उत्तराखंड के दो शख्स थे, एक तो हमारे आ जाते दरबान सिंह नेगी जिनको सबसे पहले मिला था 1914, और दूसरे शख्स आपने सुना होगा गब्बर सिंह, इनको दोस्तों एक साल बाद यानी कि 1915 में, हालांकि गब्बर सिंह का जो है उसी दौरान युद्ध के दौरान ही चापेल का युद्ध हुआ था फ्रांस में, वहीं पर उनका देहांत भी हो गया था।
अगला देखिए, अगला प्रश्न हमारे पास तीसवा, उत्तराखंड के प्रसिद्ध लोकगीत बेड़ो पाको बारहमासा, ये धुन किसने बनाई थी? रविंद्रनाथ, सुमित्रा नंदन, नरेंद्र सिंह नेगी, ब्रिजेंद्र लाल शाह। तो ज़ाहिर सी बात है सभी लोग जानते हैं जो ब्रिजेंद्र लाल शाह जी है, इनके द्वारा दोस्तों ये धुन बनाई गई थी। और अगर मैं इस धुन की बात करूँ तो पहली बार जो ये धुन है इसे दोस्तों यानी कि उन्नीस सौ बावन में, सबसे पहले इसको उन्नीस सौ बावन में जो है गाया गया था। और ये इंटर कॉलेज है, राजकीय इंटर कॉलेज नैनीताल में, तो नैनीताल में राजकीय इंटर कॉलेज में सबसे पहले इस धुन को गाया गया था। इसके अलावा यहाँ पर जो ऑप्शन है में सभी लोग परिचित है रविंद्रनाथ टैगोर जी से, परिचय के मोहताज नहीं है। रविंद्रनाथ टैगोर की अगर हम लोग बात करें तो इनकी विधा कवि भी है। कवि के अलावा दोस्तों ये ज़बरदस्त साहित्यकार रहे। साहित्यकार के अलावा ये बहुत बड़े दार्शनिक रहे और दार्शनिक के साथ साथ ये इनकी खूबियाँ रही। साथ ही साथ दोस्तों अगर मैं रविंद्रनाथ टैगोर जी की यहाँ पर अगर बात करूँ तो आप सभी लोग जानते हैं कि रविंद्रनाथ टैगोर जी ये एशिया के पहले ऐसे व्यक्ति हैं जिनको नोबेल पुरस्कार भी प्राप्त हुआ है। नोबेल पुरस्कार के साथ साथ दोस्तों यही वो रविंद्रनाथ टैगोर है जिनसे एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि गुरुदेव के नाम से किसे जाना जाता है, तो रविंद्रनाथ टैगोर को जाना जाता है। साथ ही साथ अगर मैं रविंद्रनाथ टैगोर की और बात करूँ तो ये एकमात्र ऐसे शख्स है कि जिनकी दो रचनाएँ, यानी कि एक तो आप जानते हैं कि जन गण मन अधिनायक, ये भारत का राष्ट्रगान बना, और दूसरा दोस्तों जो आमार सोनार बांग्ला, वो बांग्लादेश का बना। तो एकमात्र जिनका दो देशों की जो है राष्ट्रगान, राष्ट्रगीत गान बना। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, यानी कि इकतीसवां, काशीपुर में बालासुंदरी देवी के मंदिर पर निम्न में कौन सा मेला लगता है? रामनवमी मेला, नागणी मेला, कलियासौड़ का मेला या फिर चैती का मेला? तो सभी लोग जानते हैं कि बालासुंदरी के उसमें जो है चैती का मेला लगता है उधम सिंह नगर में। बाकी दोस्तों जो नागड़ी का मेला है ये हमारा एचपी में प्रसिद्ध मेला है, ये हिमाचल प्रदेश में लगता है। कलियासौड़ का मेला दोस्तों ये पौड़ी गढ़वाल का मेला है, पौड़ी गढ़वाल में लगता है। बाकी रामनवमी का मेला नॉर्मली ये सभी जगह पर लगता है। और एक स्पेशल बात करें तो उधम सिंह नगर में रामनवमी का मेला आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें बत्तीसवां, वर्ष 2011 के अनुसार 2001 से 11 के दौरान उत्तराखंड के राज्यों का औसत लिंग अनुपात में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो राइट आंसर होता तो अगर आप लोग गए होते यानी कि ऑप्शन है एक प्रतिशत, तो आप बिल्कुल सही जाते। जैसे अगर मैं थोड़ा सा यहाँ पर समझाऊँ लिंग अनुपात में, तो लिंग अनुपात में थोड़ा सा मैं आपको ये बताऊंगा कि 2001 में यहाँ पर लिंग अनुपात हमारा कितना था। तो 2001 में लिंग अनुपात था उत्तराखंड का दोस्तों यानी कि नौ सौ बासठ। अब बात आती है 2011 की, तो 2011 में लिंग अनुपात है नौ सौ तिरसठ। तो जाहिर सी बात है दोनों के बीच जो है एक की वृद्धि हुई है, तो यही एक प्रतिशत इसका आना था। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूं लिंग अनुपात में देश में, तो हमारा देश में जो है उत्तराखंड का तेरहवां स्थान है, ये भी याद रखिएगा, आता है एग्जाम में।
और अगर कभी ये पूछे कि सर्वाधिक लिंग अनुपात किसका है, तो सबसे ज़्यादा लिंग अनुपात दोस्तों यानी कि अल्मोड़ा जिले का है। और अल्मोड़ा का जो लिंग अनुपात, लिंग अनुपात का मतलब होता है कि एक हज़ार पुरुषों में कुल महिलाओं की संख्या, तो अल्मोड़ा में दोस्तों पुरुषों से ज़्यादा जो है महिलाएं हैं, यानी कि ग्यारह सौ उनचालीस है हमारा। और सबसे कम आप सभी लोग जानते हैं भाई हरिद्वार होगा, जाहिर सी बात है क्योंकि सबसे ज़्यादा सन्यासी रहते हैं, तो हरिद्वार का दोस्तों यानी कि 880 है। तो थोड़ा सा ये भी आप नोट कर लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन था। तैंतीसवां क्वेश्चन देख लो भाई, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। अच्छा एक चीज़ याद रखना, देखो पुलिस का जो आगामी एग्जाम है, पुलिस के एग्जाम के लिए बहुत ही ज़रूरी है जो हमारे ये प्रैक्टिस पेपर चल रहे हैं, आप जितना प्रैक्टिस करते रहेंगे उतना आपका फ़ायदा भी होता रहेगा। तो अगला प्रश्न भी देख लो भाई, उत्तराखंड के जनसंख्या घनत्व से संबंधित गलत है। यहाँ देखो मैंने दूसरा क्वेश्चन लाया, सर्वाधिक हरिद्वार में है, ये बिल्कुल राइट है, आप सभी को मालूम होना चाहिए हरिद्वार का जो जनसंख्या घनत्व है वो 801 है। न्यूनतम उत्तरकाशी का है मात्र इकतालीस है, ये भी बिल्कुल सही है। जनसंख्या घनत्व 2011 में 189 था, ये दोस्तों क्या हो जाएगा, ये भी बिल्कुल राइट हो जाएगा। जनसंख्या घनत्व 2001 में एक सौ पचास था, ये हो जाएगा गलत। 2001 की बात करें तो 2001 में हमारा 159 था दोस्तों, है ना। थोड़ा सा अगर मैं जनसंख्या घनत्व की बात करूं तो यहाँ पर थोड़ा सा मैं समझाने का प्रयास करता हूँ फटाफट से। देखो अगर मैं लिंगानु जनसंख्या घनत्व की बात करूँ तो यहाँ पर भी वही सिस्टम आता है कि 2001 में हमारा जनसंख्या घनत्व कितना था, तो आप सभी लोग जानते हैं कि 2001 में हमारा ये जो यहाँ पर दिया है 159 होना था। और अगर मैं 2011 की बात करूं तो 2011 में हमारा 189 था, अर्थात यहाँ पर दोस्तों 30 की वृद्धि हुई है, तो ये भी आंकड़ा आपको याद रखना है। बाकी सबसे ज़्यादा हरिद्वार का मैंने आपको बता दिया है, सबसे कम उत्तरकाशी का भी मैंने आपको बता दिया। अगर कभी ये पूछे कि जनसंख्या में देश में कौन सा स्थान है उत्तराखंड का, तो हमारा दोस्तों 25वां स्थान है, ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि ग्वारिकिया गुफा की खोज किसके द्वारा की गई, राकेश भट्ट, यशोधर मठपाल, डीपी जोशी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन है राकेश भट्ट जी। बाकी यशोधर मठपाल ने भी ये तीनों कैरेक्टर दोस्तों प्रागैतिहासिक और ऐतिहासिक से जुड़े, इन्होंने जैसे पेटशाल हो गई और जो हमारा फड़का नौली अल्मोड़ा में हो गई, इन दोनों की खोज की गई थी। पेटशाल की खोज आप सभी लोग जानते हैं, पेटशाल की खोज उन्नीस सौ नवासी में की गई थी और फड़का नौली की खोज उन्नीस सौ पिचासी में की गई थी। और जो ये डीपी जोशी, अगर इनका एमपी जोशी करे, महेश्वर प्रसाद जोशी, तो इन्होंने दोस्तों लाखों उडियार की खोज की थी। तो ये सारी चीज़ें भी आपको नॉर्मल मालूम होनी चाहिए। पैंतीसवां क्वेश्चन देखिए, किस वर्ष किस पर्व में लोमेश ऋषि के साथ पांडवों का उत्तराखंड आने का वर्णन मिलता है? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों आपका वन पर्व है ना, ये महाभारत का जो वन पर्व है उसमें हमको ये वर्णन मिलता है। छत्तीसवां क्वेश्चन है, अमोघभूति किस वंश का सबसे प्रतापी या शक्तिशाली शासक था? कुषाण, कुणिद, वर्धन या फिर कार्तिकेयपुर। तो आप सभी लोग जानते हैं, जाहिर सी बात है जो कुणिद राजवंश है इसका सबसे शक्तिशाली अमोघभूति को माना जाता है। बाकी दोस्तों अमोघभूति प्रकार की एक मुद्रा भी रही, जो एकमात्र मुद्रा है जो इनकी चांदी की मुद्रा भी प्राप्त हुई है।
कुषाण वंश की अगर इनके टाइम पीरियड की बात करें तो कुणिद राजवंश हमारे पास दोस्तों ये बहुत ही प्राचीन समय से देखने को मिलता है और लगभग 200 ईस्वी के आसपास तक चलता हुआ दिखाई दिया। कुषाण राजवंश इसी के बाद पैदा होता हुआ दिखाई दिया। वर्धन राजवंश यहाँ पर दोस्तों यानी कि छठी शताब्दी के आसपास रहा। कार्तिकेयपुर राजवंश भी छठी शताब्दी ईस्वी के आसपास यानी कि वर्धन के बाद पैदा होते हुए दिखाई दिया। अगला क्वेश्चन है सैंतीसवां क्वेश्चन, और सैंतीसवें में पूछा है कि निम्न में उत्तराखंड की राजपथ पर झांकी से संबंधित असंगत है। फूलदेई 2003, फूलों की घाटी 2005, जिम कॉर्बेट 2008 और अगला है साहसिक पर्यटन 2009। तो इनमें से गलत हो जाता फूल, फूलों की घाटी, क्योंकि 2005 में कोई सा भी नहीं रहा। फूलों की घाटी दोस्तों हमारी 2006 में रही। बाकी फूलदेई 2003 रहा, साहसिक पर्यटन 2009 रहा, जिम कॉर्बेट 2011। थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर इसमें समझाना चाहूँगा कि कब कब जो है कौन कौन सा इसमें बना है, तो थोड़ा सा आप फटाफट से इसे नोट भी कर लीजिएगा मेरे साथ। अगर मैं यहाँ पर दोस्तों बात करूँ तो पहली बार 2003 से ये शुरुआत हुई थी। फूलदेई को जो है हमारी झांकी के रूप में राजघाट पर उतारा गया। उसके बाद हमारा फिर सीधा टाइम पीरियड आता है 2008 का जिम कॉर्बेट का और 2006 का दोस्तों, और 2006 में थी फूलों की घाटी, 2008 जिम कॉर्बेट और 2009 में साहसिक। बाकी अगर मैं 2010 की बात करूं तो 2010 में कुंभ मेला आपको याद रखना है। इसके बाद अगर मैं 2010 के बाद जाऊं तो फिर सीधा यहाँ पर 2014 में हुआ था, और 2014 में दोस्तों हमारी जो राजपथ पर जो थीम निकली थी वो जड़ी बूटियों पर आधारित थी, यानी कि जड़ी बूटियों पर, ठीक है, तो ये याद रखना। 2014 के बाद अगर हम लोग और आगे बढ़े तो अब 2015 में नहीं रहा, तो फिर 2000 इसके बाद 16 में रही, और नहीं 2015 में भी सर, 2015 में हमारी केदारनाथ वाली रही, ये भी याद रखिएगा। फिर आती है 2016 की। 2016 में हमारा जो रम्माण नृत्य है चमोली का, इस पर रही, आप लोग नोट करते रहे। 2016 के बाद फिर आप लोग याद रखेंगे 2018 की, ये इस बार जो है ग्रामीण पर्यटन पर थी, यानी कि ग्रामीण पर्यटन या फिर जो होम स्टे जो ग्रामीण में बन रहे हैं उस पर रही। 2018 के बाद फिर आप लोग जो है 2000 अगर 19 में जाएंगे तो 2019 में जो अनाशक्ति आश्रम है तो अनाशक्ति आश्रम पर रखी गई थी। 2019 के बाद फिर 2020 में लॉकडाउन रहा। 2021 की बात करें तो फिर जो है केदारनाथ को उत्तराखंड से थीम पर भेजा गया। और अगर मैं 2022 की बात करूं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें दोस्तों हमारा जो गुरुकुल सॉरी हेमकुंड साहिब है, हेमकुंड साहिब के साथ टिहरी बांध हो गया, टिहरी बांध के अलावा दोस्तों डोबरा चांटी पुल हो गया, और लास्ट में जो बद्रीनाथ है, तो ये सारी चीज़ें इसमें थीम के रूप में रही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है अड़तीसवां क्वेश्चन, उत्तराखंड क्रांतिकारी दल की स्थापना किस वर्ष हुई? तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाता 25 जुलाई 1979 को। इसमें दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि तीन जो कैरेक्टर थे, एक इसमें याद रखिएगा विपिन चंद्र त्रिपाठी। तो बिपिन चंद्र त्रिपाठी का इंपॉर्टेंट रोल रहा। दूसरा इसमें दोस्तों डी डी पंत जो इसके मुख्य रूप से माने जाते हैं, देवीदत्त पंत जी, इनका इसमें रोल रहा। इसके अलावा दोस्तों जो हमारे उत्तराखंड के गांधी हैं इंद्रमणि बडूनी, वो इसमें शामिल थे। और जो काशी सिंह है, ये चार कैरेक्टर है जिन्होंने दोस्तों इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट है उनचालीस, उत्तराखंड पर शासन करने वाली पहली राजनीतिक शक्ति थी। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, कुणिद राजवंश थी। अगर कभी ऐतिहासिक शक्ति पूछे, पहली ऐतिहासिक शक्ति, तो पहली ऐतिहासिक जो राजवंश था वो दोस्तों यहाँ पर कार्तिकेयपुर को माना जाता है, कार्तिकेयपुर। तो ये सारी चीज़ें भी नॉर्मल आपको आनी चाहिए। चालीसवां प्रश्न देखिए, कार्तिकेयपुर शासकों की राजभाषा क्या थी? तो कार्तिकेयपुर शासकों की अगर हम राजभाषा की बात करें तो इनकी दोस्तों संस्कृत राजभाषा थी, जबकि लोक भाषा इस राजवंश की पाली राजभाषा रही। इकतालीसवां क्वेश्चन है, कुमाऊं पर रोहिलों का आक्रमण किस चंद शासक के शासनकाल में हुआ था? तो इसका दोस्तों जो राइट आंसर है ये आपका ऑप्शन सी हो जाता है, यानी कि कल्याणचंद चतुर्थ के द्वारा। कल्याणचंद चतुर्थ की अगर मैं टाइम पीरियड की बात करूं तो ये दोस्तों यानी कि सत्रह सौ उनतीस से काफ़ी लंबे समय तक रहे, 47 तक रहे। और इसी दौरान दोस्तों यहाँ पर रोहिलों का आक्रमण हुआ था, एक सत्रह सौ तैंतालीस और चवालीस का आक्रमण। ये जो सत्रह सौ तैंतालीस और चवालीस का आक्रमण इनके समय हुआ था, एक जो है रोहिला शासक थे दोस्तों अली मोहम्मद, याद रखिएगा अली मोहम्मद खां, ये इसके द्वारा करवाया गया था। और किन्होंने यहाँ पर इसके सेना जो सैनिक थे वो कौन-कौन थे, तो याद रखिएगा एक तो इसका सैनिक था रहमत खां, ये बड़े भयानक क्रूर सैनिक रहे। रहमत खां के अलावा दूसरा था पैंदा खां और एक था सरदार खां। यही वो टाइम पीरियड था जब उत्तराखंड में सभी मंदिरों को दोस्तों तोड़ा गया था, तो ये उसी दौरान का रोहिला आक्रमण माना जाता है। बयालीसवां है, उत्तराखंड के द्वितीय मनोनीत मुख्यमंत्री कौन थे? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाता दोस्तों आपका ऑप्शन डी, यानी कि भगत सिंह कोश्यारी। अगर मैं यहाँ पर मुख्यमंत्रियों की बात करूँ तो सबसे पहले मुख्यमंत्री हमारे नित्यानंद स्वामी थे, इसके बाद दूसरे मुख्यमंत्री हमारे भगत सिंह कोश्यारी थे। तीसरे स्थान की अगर मैं मुख्यमंत्री की बात करूँ तो तीसरे मुख्यमंत्री हमारे दोस्तों भुवन चंद, नहीं नहीं तीसरे नारायण दत्त तिवारी थे, है ना, तीसरे नारायण दत्त तिवारी थे। फिर बात आती है चौथे मुख्यमंत्री की, तो चौथे स्थान पर बने थे भुवन चंद खंडूरी जी। फिर अगर मैं पांचवें मुख्यमंत्री की बात करूं तो पांचवें मुख्यमंत्री बने थे रमेश पोखरियाल जी, जिनको निशंक कहते हैं। फिर छठी बार दोस्तों यानी कि जो छठे नंबर पर फिर बने थे वो फिर से एक बार मौका मिला था भुवन चंद खंडूरी को, तो है ना, तो छठा ये आ जाते हैं। सातवें मुख्यमंत्री की अगर हम लोग बात करें तो सातवें मुख्यमंत्री बने थे विजय बहुगुणा। आठवें मुख्यमंत्री रहे दोस्तों यानी कि हरीश रावत, ये आने चाहिए आपको, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। और नौवें मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत रहे और दसवें मुख्यमंत्री दोस्तों तीरथ सिंह रावत और वर्तमान में जो ग्यारहवां मुख्यमंत्री हैं वो हमारे धामी जी चल रहे हैं। अगला देखिए तैंतालीसवां, तैंतालीसवें पूछा है उत्तराखंड के प्रथम पुलिस महानिदेशक कौन थे? तो अशोक कुमार, अशोक शरणकांत या अनिल रतूड़ी या फिर एस संधू। इसका राइट आंसर है यानी कि अशोक कांत शरण जी। ये हमारे दोस्तों जो अशोक कुमार जी हैं ये इससे पहले थे।
और अनिल रतूड़ी इनसे पहले डीजीपी रहे। बाकी जो एस एस संधू है ये मुख्य सचिव यहाँ के उत्तराखंड के इस समय वर्तमान में है। चवालीसवां है, निम्न में असंगत को छांटिए। हीरामणि ग्लेशियर पिथौरागढ़ में राइट है, पॉन्टिंग पिथौरागढ़ में है, दूनागिरी ग्लेशियर चमोली में है, खतलिंग गलत गलत हो जाएगा तो उसको खतलिंग हमारा टिहरी जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 45, बंदरपूंछ पर्वत की ऊंचाई कितनी है? तो बंदरपूंछ पर्वत की ऊंचाई यानी कि राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि बंदरपूंछ पर्वत की जो ऊंचाई है वो दोस्तों तिरसठ सोलह या कहीं कहीं पर जो है तिरसठ बीस मीटर देखने को मिलती है। छियालीसवां है, किस धार्मिक स्थल को भू राजस्व अभिलेख में पट्टी पारुण के नाम से उल्लेखित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका यानी कि ऑप्शन डी में जो आपको जागेश्वर धाम दिखाई दे रहा है ये वाला। इसके अलावा दोस्तों और भी बहुत सारे नाम इसके देखने को मिलते हैं, जैसे यागेश्वर जो है जागेश्वर को ही कहा जाता है। यागेश्वर के अलावा हाटकेश्वर, ये भी जागेश्वर धाम का नाम है। इसके अलावा दोस्तों यानी कि नागेश्वर, इसमें बाहर जो लिखा हुआ है वो नागेश्वर ही लिखवा हुआ, ये भी इसी का है। स्थानीय लोग इसको बाल जागेश्वर या फिर दूसरा नाम है इसका जागनाथ, तो स्थानीय लोग इसको जागनाथ के नाम से भी पुकारते हैं। बाकी दोस्तों कुमाऊं के काशी भी जागेश्वर धाम को ही कहा जाता है। अगला है 47, रंबा नदी किस ताल के निकट है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी यानी कि संजय झील। ये दोस्तों बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रंबा नदी, ये संजय झील हमारी देहरादून जिले के ऋषिकेश में स्थित है, तो इसको भी याद रखिएगा। अड़तालीसवां क्वेश्चन देखिए, सोमेश्वर महाराज का मूल नाम क्या था? मैंने पिछले वीडियो में भी आपको इसके बारे में डिटेल समझाया है। इनका नाम परमानंद हरि हरि हर था। ये दोस्तों पाकिस्तान के निवासी थे और बाद में जो है ये यहाँ पर आए थे। सोमवार को ये अपना भंडारा क्या करते थे, इसलिए सोमवारी महाराज इनको कहा जाता है। बाकी ये जो यहाँ पर चारों कैरेक्टर हैं, बाबा हर्षदेवपुरी, हैड़ा खान बाबा, हरकनाथ बाबा, परमानंद और साथ में इनके अगर जोड़ दे विवेकानंद, तो इन सभी ने दोस्तों जो काकड़ी घाट आपने नाम सुना होगा, वहाँ पर पीपल वृक्ष के नीचे सभी ने तपस्या की हुई है। 49 देखो, गुरु बृहस्पति मंदिर किस जनपद में है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर दोस्तों आपका ऑप्शन बी यानी कि नैनीताल हो जाएगा। पचासवां क्वेश्चन देखिए, पचासवें क्वेश्चन में पूछा है कि केदारनाथ वन्यजीव विहार ये कहाँ पर स्थित है? तो नॉर्मली आप सब लोग जानते हैं कि चमोली और रुद्रप्रयाग ये दोनों में फैला हुआ है और 1972 में हमारे इस विहार की स्थापना की गई थी। अगर घाटी पूछे दोस्तों तो ये जो हमारी अलकनंदा घाटी है, अलकनंदा घाटी, तो इस घाटी में है और इसका कुल क्षेत्रफल, आजकल क्षेत्रफल भी पूछता है, तो 975 वर्ग किलोमीटर के आसपास इसका क्षेत्रफल है। इक्यावनवा क्वेश्चन है, निम्न असंगत है। जैसे उत्तराखंड में पूछा है कि उत्तराखंड में टीन चमोली में बिल्कुल राइट आंसर है, चांदी अल्मोड़ा में, बेराइट्स देहरादून, सोना, सोना दोस्तों यहाँ पर कहीं नहीं है तो ये हमारा गड़बड़ हो जाएगा।
बावनवा है, जौनसारी जनजाति में सबसे बड़ा पर्व कौन सा है? दीपावली बड़ा इंपॉर्टेंट है, बिशु ये सबसे बड़ा पर्व है दोस्तों जौनसारी जनजाति का। बाकी नुणाई इसी जनजाति में एक तरह से ये भेड़ पालकों का त्यौहार है और जागड़ा पर्व हनोल मंदिर में मनाए जाने वाला इनका एक विशेष पर्व है। तिरपनवा है, यानी कि उत्तराखंड में ड्रग्स कंपोजिट रिसर्च यूनिट ये कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन डी अल्मोड़ा। तो ये इस टाइप के भी दोस्तों वन लाइनर क्वेश्चन आजकल बन रहे हैं, तो इनको भी आप लोग जो है करते रहे। तिरपनवें क्वेश्चन के बाद अगर हम लोग आगे बढ़े तो चौवनवा क्वेश्चन है, ये वन लाइनर क्वेश्चन है, इनमें ज़्यादा मैं समझाऊंगा नहीं, बस आप याद रखिएगा। रुड़की में स्थित कलियर शरीफ किस पीर की मजार है? तो इसका दोस्तों अली अहमद साबिर की पीर है, तो नॉर्मली आ जाता है ये भी क्वेश्चन। पचपनवा है, नेहरू पर्वतारोहण संस्थान की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा यानी कि चौदह नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी को। छप्पनवा क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? तो राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान हमारा दोस्तों रुड़की में, बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया क्वेश्चन है, रट लीजिएगा इसको अच्छे तरीके से। सत्तावनवें में बताइए कि उत्तराखंड में निर्मित हैंडलूम और हस्तशिल्प उत्पादों का विपणन अब किस नाम से किया जाएगा? तो आप लोग अपना जवाब भी देते रहें। तो इसका right answer option A Himadri के नाम से होगा दोस्तों। अट्ठावनवा क्वेश्चन है, शंकराचार्य ने बद्रीनाथ में स्थापित मूर्ति कहाँ से निकाली थी? तो ये दोस्तों आपने पढ़ा होगा बहुत बार, नारद कुंड से निकाली थी। जो बौद्ध लोग थे, कहा जाता है कि बौद्धों ने इसे नारद कुंड में फेंक दी थी, तो वहां से इन्हीं के द्वारा इसको निकाला जाएगा। बाकी दोस्तों जो गौरीकुंड है, गौरीकुंड आप सभी लोग जानते हैं, ये रुद्रप्रयाग के लिए यहाँ से जो है पैदल रास्ता शुरू हो जाता है, के सॉरी केदारनाथ धाम के लिए। हेमकुंड चमोली में हमारा, नंदीकुंड भी रुद्रप्रयाग जिले में के अंतर्गत है। 59 है, प्रजामंडल की मांग को लेकर जन आंदोलन किस शासक के शासनकाल में होता? तो इसका दोस्तों राइट आंसर है आपका नरेंद्र शाह। नरेंद्र शाह के समय तीन घटनाएं घटित हुई थी, जिनमें तिलाड़ी कांड था, श्रीदीप सुमन की हत्या थी और एक ये प्रजामंडल की मांग को लेकर आंदोलन था, है ना। तो इसको भी राइट याद रखिएगा। और साठवां क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा धारावाहिक मनोहर श्याम जोशी द्वारा लिखित नहीं है? मुंगेरी लाल हसीन सपने इनका है, कक्का जी कहीन इनका है, जमीन आसमान इनका है, तो जैसी करनी वैसी भरनी। ये दोस्तों एक मूवी का नाम है नॉर्मली, बाकी इसमें कुछ नहीं है, तो ये गलत हो जाता, बाकी ये राइट हो जाता। तो दोस्तों उत्तराखंड के प्रश्नों में इतना ही है, बाकी आगे आपके बीच आने वाले हैं सुभाष सर। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।
तो इकसठवें क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में असत्य विकल्प है, आपको बताना है। विशिष्टाद्वैतवाद रामानुजाचार्य सही है, द्वैतवाद माधवाचार्य सही है, शुद्धाद्वैतवाद विष्णु स्वामी सही है। इसमें दोस्तों ऑप्शन डी सही हो जाएगा, इसके सारे कथन दोस्तों सही हैं। अगला देखिए, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 में किसके द्वारा की गई थी? तो विजयनगर की स्थापना दोस्तों की थी हरिहर और बुक्का नाम के दो भाइयों ने, और ये समय दोस्तों था जब दिल्ली सल्तनत में मोहम्मद बिन तुगलक का शासन था, और 1336 में दोस्तों इन्होंने साउथ में या दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना दोस्तों की थी। अगला देखिए, औरंगजेब से संबंधित दोस्तों असत्य कथन आपको बताना है।
देखिए, होली पर प्रतिबंध सोलह सौ पैंसठ बिल्कुल सही है। जजिया कर लागू किया था सोलह में, सही है। गुरु तेग बहादुर की हत्या दोस्तों सिख के, सिख धर्म के नौवें गुरु थे, इनकी हत्या भी इसी के टाइम में हुई थी। और मुहर्रम पर पाबंदी की बात करें दोस्तों, ये सोलह में, सोलह में औरंगजेब द्वारा लगाई गई थी। तो ऑप्शन ए दोस्तों हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, ये गलत है, बाकी और विकल्प दोस्तों हमारे सही हैं। अगला देखिए चौसठवां प्रश्न, निम्नलिखित में प्राथमिक चट्टान कौन सी है? प्राथमिक चट्टानें दोस्तों कहा जाता है उन चट्टानों को जो पृथ्वी की उत्पत्ति के समय दोस्तों सबसे पहले हमें दिखाई दी थी, और इस प्रकार की चट्टानें दोस्तों थी आग्नेय चट्टानें। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। और आग्नेय चट्टानों के अपक्षय और अपरदन के बाद और निक्षेपण से दोस्तों जो अन्य प्रकार की चट्टानें हैं जैसे रूपांतरित चट्टानें और अवसादी चट्टानें दोस्तों इस प्रकार की चीज़ें हमें दिखाई दी। तो प्राथमिक चट्टानें कौन सी हैं? आग्नेय चट्टानें हैं। अगला देखिए, कांग्रेस अपने पतन की ओर लड़खड़ाते हुए जा रही है और मेरा उद्देश्य है कि मैं इसके शांतिपूर्ण पतन में का भागी बनूं। इस प्रकार का दोस्तों जो कथन है ये हमारे किसका कथन है? लॉर्ड कर्जन का कथन है। तो ऑप्शन बी दोस्तों इसका सही उत्तर है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से असंगत है, नारे दिए हैं और उससे संबंधित दोस्तों आपको व्यक्ति बताने हैं। देखिए पहला, दिल्ली चलो सुभाष चंद्र बोस सही है। वेदों की ओर लौटो महा दयानंद सरस्वती बिल्कुल सही है। जय किसान विनोबा भावे बिल्कुल सही है। ऑप्शन डी देखिए, साम्राज्यवाद का नाश हो दोस्तों ये हमारा गलत है क्योंकि ये नारा दिया था दोस्तों भगत सिंह ने, तो इसका सही आंसर होना चाहिए था भगत सिंह। तो ऑप्शन डी दोस्तों हमारा बिल्कुल सही है। अगला देखिए सेवेंटी सड़सठवां क्वेश्चन, भारत का दक्षिणी बिंदु कौन सा है? तो भारत के दक्षिणी बिंदु की बात करेंगे तो दोस्तों भारत का दक्षिणी बिंदु कौन सा है? हमारा है इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट दोस्तों भारत का दक्षिणी बिंदु है। और यदि भारत के उत्तरी बिंदु की बात करेंगे तो दोस्तों ये पड़ता है इंदिरा कॉल और ये जगह पड़ती है जम्मू कश्मीर में, जे एंड के में। यदि भारत के सबसे पूर्वी भाग की बात करेंगे दोस्तों वो पड़ता है किबिथू, किबिथू जो कि दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। और भारत के सबसे पश्चिमी बिंदु की बात करेंगे तो सबसे पश्चिमी बिंदु दोस्तों पड़ता है गौर माता या गौहर मोती करके भी नाम दोस्तों दिया गया है, जो कि पड़ता है सर क्रीक गुजरात में। तो आपको याद होना चाहिए, उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल, दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट, और ये इंदिरा पॉइंट दोस्तों अंडमान और निकोबार द्वीप में पड़ता है। और पूर्वी बिंदु किबिथू और पश्चिमी बिंदु दोस्तों ये पड़ता है सर क्रीक गुजरात में गौहर माथा। अगला देखिए, मुंबई और पुणे के बीच में संपर्क का मार्ग है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर है भोरघाट। भोरघाट दोस्तों मुंबई और पुणे के बीच में दो संपर्क का मार्ग है। बाकी थालघाट की बात करें दोस्तों ये महाराष्ट्र में है, ये जोड़ता है मुंबई और नासिक को, मुंबई और नासिक को दोस्तों जोड़ने का कार्य करता है थालघाट। पालघाट की बात करें दोस्तों ये जोड़ता है कोयम्बटूर और पलक्कड़ को, कोयम्बटूर और पलक्कड़, यानी दोस्तों ये कोयम्बटूर का मतलब है तमिलनाडु और दोस्तों जो हमारा केरल राज्य है उनको जोड़ता है, और सेनकोट्टा दर्रा भी दोस्तों तमिलनाडु और केरल राज्य को जोड़ने का कार्य करता है, तमिलनाडु प्लस केरल। तो पालघाट कोयम्बटूर प्लस पलक्कड़ यानी तमिलनाडु और केरल। सेनकोट्टा भी दोस्तों तमिलनाडु और केरल को जोड़ता है। भोरघाट की बात करें, भोरघाट दोस्तों आपको पता है मुंबई और पुणे के बीच में है, और थालघाट मुंबई और नासिक को दोस्तों आपस में जोड़ने का कार्य करता है। 69 देखिए, सर्वाधिक राज्यों के साथ सीमा लगाने वाला राज्य है उत्तर प्रदेश है, बिल्कुल सही है ऑप्शन ए। और आप लोग दोस्तों कमेंट करके बताइए कि उत्तर प्रदेश जो यूपी है वो कितने राज्यों के साथ में सीमा बनाता है। अगला देखिए सत्तरवां, इनमें से असंगत आपको बताना है, जनजातियां और देश दिए गए हैं। आइनू जापान दोस्तों बिल्कुल सही है, युकाधिर साइबेरिया बिल्कुल सही है, माओरी न्यूजीलैंड की है बिल्कुल सही है। ये ऑप्शन डी देखिए सेमांग, सेमांग दोस्तों सही नहीं है, क्योंकि सेमांग जो जनजाति है दोस्तों वो मलेशिया और उसके आसपास के जो दक्षिण पूर्वी एशियाई देश हैं आसियान वाले, वहाँ पर दोस्तों ये पाई जाती है, मेनली मलेशिया में पाई जाती है सेमांग जनजाति। अगला देखिए, स्वर्ण त्रिभुज के अंतर्गत किस अनुच्छेद को शामिल नहीं किया जाता। दोस्तों संविधान का जो भाग तीन है मौलिक अधिकार, वहाँ पर दोस्तों तीन अनुच्छेदों को चौदह, उन्नीस और इक्कीस को दोस्तों स्वर्ण चतुर्भुज या गोल्डन ट्रायंगल के नाम से जाना जाता है। और इसमें दोस्तों कौन सा शामिल नहीं है आप देखिए, ऑप्शन ए अनुच्छेद सोलह दोस्तों इसके अंदर शामिल नहीं होता है। बाकी चौदह समानता का अधिकार, उन्नीस स्वतंत्रता का अधिकार और इक्कीस दोस्तों प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, इन तीनों को मिलकर गोल्डन ट्रायंगल या स्वर्णिम त्रिभुज दोस्तों कहा जाता है। हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड नामक जलयान निर्माण इकाई किस राज्य में स्थित है? दोस्तों ये जो कंपनी है ये स्थित है कहाँ पर? ये दोस्तों पड़ती है आंध्र प्रदेश में, और आंध्र प्रदेश में भी दोस्तों कहाँ पर? विशाखापत्तनम में। कहाँ पर पड़ती है? विशाखापत्तनम में। और कुछ और चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, जैसे एक आता है दोस्तों, इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा आंध्र प्रदेश, और यदि राज स्टेट जगह पूछा जाए तो विशाखापत्तनम दोस्तों इसका राइट आंसर होगा। कुछ और चीज़ें क्या याद रखनी है, जैसे एक और कंपनी है मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड, ये पूछा जाता है कई बार कि मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ है, तो ये भी दोस्तों जहाज बनाने का कार्य करती है और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। एक और कंपनी है garden reach, garden reach company, और दोस्तों ये भी शिपयार्ड बनाती है, सरकारी क्षेत्र की कंपनी है और ये कोलकाता में दोस्तों इसका हेडक्वार्टर स्थित है। एक और कंपनी है कोची शिपयार्ड और इसका मुख्यालय दोस्तों है केरल राज्य में। तो ये चीज़ें भी आपको तीन चीज़ याद रखनी है। अगला देखिए 73, इस्पात संयंत्र यानी स्टील प्लांट और उससे संबंधित राज्यों के बारे में दोस्तों आपको गलत विकल्प ढूंढना है। बर्नपुर की बात करें ये पश्चिम बंगाल में है, बिल्कुल सही है। सलेम की बात करें दोस्तों ये हमारा विकल्प हो गया गलत, क्योंकि सलेम पड़ता है तमिलनाडु में। भद्रावती की बात करें ये कर्नाटक में है और बोकारो दोस्तों झारखंड में है। और आप सभी लोग एक प्रश्न कमेंट करके दोस्तों बताइए कि भिलाई जो इस्पात संयंत्र है वो किस राज्य में पड़ता है, ये आपको कमेंट करना है। तो आप सभी लोग दोस्तों इसका आंसर देंगे, भिलाई किस राज्य में है और किस पंचवर्षीय योजना में दोस्तों यहाँ पर स्टील प्लांट की नींव डाली गई थी। तो इसका राइट आंसर दोस्तों हमारा हो जाएगा ऑप्शन बी, जो सलेम है ये कर्नाटक में नहीं है बल्कि तमिलनाडु में है। अगला देखिए, वृद्ध गंगा किसे कहा जाता है? तो वृद्ध गंगा दोस्तों कहा जाता है गोदावरी को। किसे कहा जाता है? गोदावरी को। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा पिछहत्तरवां, किसी देश द्वारा आयात पर लगाए गए शुल्क को कहा जाता है। किसी देश द्वारा आयात पर लगाए गए शुल्क को कहा जाता है दोस्तों, आयात शुल्क कहलाता है टैरिफ। टैरिफ इसका सही उत्तर है। बाकी एक दोस्तों ये टोबिन टैक्स भी है, टोबिन कर दोस्तों ये लगता है विदेशी पूंजी के आवक पर, यानी जब विदेशी कैपिटल भारत में आती है या किसी देश में आती है तो वहाँ पर दोस्तों जो कर लगाया जाता है उसे टोबिन टैक्स कहते हैं। और जो वैट की बात है दोस्तों, वैट आप खत्म हो चुका है, वैल्यू एडेड टैक्स इसका नाम था। अब दोस्तों इसकी जगह पर जीएसटी आ गया है, ये आपका ज़्यादा काम का नहीं है। साख मुद्रा को कहा जाता है दोस्तों, साख मुद्रा या क्रेडिट मनी दोस्तों ऐच्छिक मुद्रा कहलाती है और इसके अंदर दोस्तों शामिल होते हैं चेक। चेक आपको पता है, चेक जो हमारा चेक हम भर के देते हैं उसको दोस्तों ऐच्छिक मुद्रा भी कहा जाता है और वो साख मुद्रा का भी दोस्तों एक प्रकार का उदाहरण है। अगला देखिए, भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक दोस्तों इसका ईयर है उन्नीस सौ पिचासी। आप लोग दोस्तों इसको देख लीजिएगा, इसके लिए एक एक्ट आया था भारत सरकार का, भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी में, और इसके तहत दोस्तों उन्नीस सौ पिचासी में इस बैंक की स्थापना की गई थी। अगला देखिए, अर्थशास्त्र चुनाव का विज्ञान है, ये कथन किसका है? बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। ये दोस्तों कथन है रॉबिन्सन का, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। और एडम स्मिथ जो है दोस्तों ये अर्थशास्त्र के, आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक भी माने जाते हैं। इनकी एक काफ़ी प्रसिद्ध पुस्तक है दोस्तों, उसका नाम है द वेल्थ ऑफ नेशन, जो सत्रह सौ छिहत्तर में लिखी गई थी और इसी पुस्तक से दोस्तों आधुनिक अर्थशास्त्र की शुरुआत भी मानी जाती है। तो अर्थशास्त्र चुनाव का विज्ञान है, ये कथन है रॉबिन्सन जी का। अगला देखिए, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होगा, किस अनुच्छेद में वर्णित है? दोस्तों इस प्रकार का जो हमारा वर्णन या प्रावधान है वो किस अनुच्छेद में है? ऑप्शन सी में है, चौंसठ में। चौंसठ में ये लिखा हुआ है कि जो भी भारत का उपराष्ट्रपति होगा वो उस समय क्या होगा? राज्यसभा का दोस्तों सभापति भी होगा। राज्यसभा का क्या होगा? सभापति या चेयरमैन भी होगा। और आप लोग दोस्तों कमेंट करके ये बताइए कि राज्यसभा के पहले सभापति कौन रहे होंगे? तो आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, लेकिन आप दोस्तों ये बताइए कि राज्यसभा के पहले सभापति कौन रहे होंगे। तो इसका आंसर दोस्तों क्या है? 79 का सी है। बाकी आप लोग दोस्तों कमेंट कीजिएगा उस प्रश्न का जरूर। अगला देखिए, अनुच्छेद बयासी की शक्तियों का प्रयोग करते हुए पहले परिसीमन आयोग का गठन कब किया गया था? दोस्तों परिसीमन आयोग का जो प्रावधान है वो बयासी में है, आर्टिकल बयासी में, और इस प्रकार का पहला परिसीमन आयोग दोस्तों उन्नीस सौ बावन में गठित किया गया था संसद के एक एक्ट के द्वारा। अगला देखिए इक्यासीवां, उच्च न्यायालय और उसके मूल स्थान से संबंधित असंगत कथन आपको बताना है। तो देखिए दोस्तों ये हाई कोर्ट दिए गए हैं और हाई कोर्ट का दोस्तों जो स्थान होता है, जो पीठ होती है मेन, वो दी गई है। राजस्थान जोध राजस्थान हाई कोर्ट जोधपुर में है, बिल्कुल सही है। केरल एर्नाकुलम में है, बिल्कुल सही है। मध्य प्रदेश जबलपुर में है, बिल्कुल सही है। जो छत्तीसगढ़ है दोस्तों ये रायपुर में नहीं है, बल्कि ये छत्तीसगढ़ का जो हाई कोर्ट है दोस्तों वो स्थित है बिलासपुर में। कहाँ पर है? बिलासपुर, आपको याद रखना है। इस प्रकार के क्वेश्चन दोस्तों पूछे जा सकते हैं। अगला देखिए, कुतुब मीनार की ऊंचाई क्या है दोस्तों? कुतुब मीनार की ऊंचाई हमारी बहत्तर पॉइंट पाँच मीटर है, सभी को पता है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यदि आपके लिए क्वेश्चन आए कि कुतुब मीनार की दोस्तों नींव किसने रखी थी, तो उसका राइट आंसर दोस्तों हमारा हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। यदि आपको यह आए कि कुतुब, जो हमारी कुतुब मीनार है उसको पूरा किसने कराया था, तो तब आपका दोस्तों आंसर क्या होगा? इल्तुतमिश। यदि ये आए कि कुतुब मीनार के निर्माण में दोस्तों किस तुगलक शासक ने और अपना योगदान दिया था, तब दोस्तों आपका आंसर होगा फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक ने दोस्तों इसमें पांचवी जो मंजिल थी उसका निर्माण करवाया था और उसका पुनर्निर्माण भी दोस्तों कराने का कार्य किया था। तो टोटल कुतुब मीनार की ऊंचाई है बहत्तर पॉइंट पाँच मीटर और दोस्तों ये दिल्ली में पड़ता है, आप सभी को पता है। अगला देखिए, निजता का अधिकार, राइट टू प्राइवेसी से संबंधित वाद यानी केस कौन सा है? राइट टू प्राइवेसी। अब सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, राइट टू जो प्राइवेसी है ये आर्टिकल 21 में निहित है, आर्टिकल 21 में निहित है। ये क्वेश्चन भी दोस्तों कई बार पूछा जा चुका है कि निजता का अधिकार किस अनुच्छेद में निहित है, तो अनुच्छेद 21 में निहित है। और इस निजता के अधिकार को दोस्तों अनुच्छेद 21 के अंदर समाहित या अंतर्निहित माना था दोस्तों इस वाद में। ऑप्शन सी दोस्तों इसका सही उत्तर है, पुट्टास्वामी बनाम संघवाद। इस वाद में दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने राइट टू प्राइवेसी को अनुच्छेद 21 के अंतर्गत निहित माना था। कंप्यूटर हार्डवेयर जो आंकड़ों को बहुत अधिक मात्रा में भंडार कर सकता है उसको दोस्तों कहा जाता है ऑप्शन बी चिप। अगला देखिए पिचासीवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भाग तीन का कौन सा अनुच्छेद केवल नागरिकों को प्राप्त है? दोस्तों भाग तीन की बात करें मौलिक अधिकार की, इसके अंदर आर्टिकल 15, आर्टिकल 16, आर्टिकल 19, आर्टिकल 29, आर्टिकल 30, 15, 16, 19, 29, 30, ये पाँच आर्टिकल दोस्तों केवल नागरिकों को प्राप्त हैं। बाकी इनके अलावा जो आर्टिकल हैं वो दोनों को प्राप्त हैं। तो आपको पूछा गया है कि कौन सा केवल नागरिकों को प्राप्त है, तो इनमें से कौन सा है? और अनुच्छेद हमारा दोस्तों 30 हो जाएगा बी, ये केवल नागरिकों को प्राप्त है, जो अन्य हैं वो दोनों को प्राप्त हैं, नागरिकों को भी और विदेशियों को भी। और फंडामेंटल राइट के अंदर दोस्तों जो भाग तीन है वहाँ पर तीन अनुच्छेद, पांच अनुच्छेद ऐसे हैं जो केवल नागरिकों को दिए गए हैं, पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस और तीस। अगला देखिए, कंप्यूटर की भौतिक बनावट क्या कहलाती है? दोस्तों हार्डवेयर कहलाती है, आप सभी को पता है। बाकी जो प्रोग्राम होते हैं दोस्तों उनको सॉफ्टवेयर की संज्ञा दी जाती है। प्रोग्राम का समूह एक प्रकार का दोस्तों एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है। अगला देखिए, माइक्रो प्रोसेसर का संबंध किस पीढ़ी के कंप्यूटर से है? तो माइक्रो प्रोसेसर की दोस्तों जो प्रयोग था वो चतुर्थ पीढ़ी में किया जाना शुरू हुआ था। प्रथम की बात करें दोस्तों, प्रथम में वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल शुरू हुआ था। द्वितीय की बात करें यहाँ पर दोस्तों ट्रांजिस्टर की शुरुआत हुई थी। तृतीय की बात करें दोस्तों, यहाँ पर हमारा आईसी चिप्स जो थी इंटीग्रेटेड सर्किट वाली, उनका इस्तेमाल होने लग गया था। और चौथी में दोस्तों हमारी क्या है, जो माइक्रो प्रोसेसर है उसकी शुरुआत दोस्तों हुई थी। अगला देखिए, प्रथम गैर कांग्रेसी और प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र देने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन थे? तो प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री दोस्तों रहे थे मोरारजी देसाई। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। और यही दोस्तों पहले प्रधानमंत्री थे जिन्होंने अपने पद से त्यागपत्र भी दिया था। तो दोनों ही दोस्तों प्रश्न बन सकते हैं कि पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? तो मोरारजी देसाई थे। और ऐसे प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने पहले बार पद से त्यागपत्र दिया था? वो भी दोस्तों हमारे कौन हैं? मोरारजी देसाई जी हैं। अगला देखिए, टास्क बार स्थित होता है दोस्तों, टास्क बार होता है बॉटम पर। यदि आपने इस प्रकार से स्क्रीन देखी होगी, यहाँ पर दोस्तों जो बॉटम वाला है इसको टास्क बार बोलते हैं। यहाँ पर जो भी आप काम करते हैं दोस्तों वो चीज़ें आपको दिखाई देती हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें खुली हुई हैं कंप्यूटर में। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक संजाल नहीं है, यानी सोशल मीडिया का नेटवर्क दोस्तों नहीं है। इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी परम। परम दोस्तों एक प्रकार का सुपर कंप्यूटर है, ये सोशल मीडिया साइट या सोशल सोशल नेटवर्किंग साइट दोस्तों नहीं है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑर्कुट, फेसबुक, ट्विटर, ये दोस्तों तीनों ही सोशल नेटवर्किंग साइट दोस्तों हैं। अगला देखिए, बेन को इस प्रकार से लिखा जाता है, तो इनको दोस्तों आप लोग कर लीजिएगा। इसका सही उत्तर आ रहा है ऑप्शन बी यूएफओ। अगला देखिए, यदि आज बुधवार है तो रविवार के 25 दिनों के बाद कौन सा दिन होगा? इसका राइट आंसर दोस्तों है हमारा ऑप्शन डी बृहस्पतिवार। अगला देखिए, यदि किसी घड़ी में बारह बजकर बीस मिनट बज रहे हैं तो दोस्तों कितने डिग्री का कोण बनेगा? तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा 110 डिग्री। इसको दोस्तों आप लोग निकाल लीजिएगा, रीजनिंग दोस्तों आप लोग खुद करने की कोशिश कीजिए। अगला देखिए, तीन वर्षों तीन सदस्यों की औसत आयु साठ वर्ष है, तो इसका राइट आंसर दोस्तों हमारा निकल के आ रहा है ऑप्शन सी छत्तीस वर्ष। छत्तीस वर्ष दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर है। अगला देखिए, अजय और विजय भाई हैं, तो ये दोस्तों हमारा रक्त संबंध वाला मामला है, यहाँ पर इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन सी मामा। अगला देखिए, दी गई श्रेणी में विकल्प के स्थान पर कौन सा चिन्ह आएगा? तो इसका राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन सी आ रहा है सिक्स एट फाइव नाइन। इसको दोस्तों आप इनको ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ईजी से हैं दोस्तों, निकल आएंगे। शंकर का ऊपर से स्थान दोस्तों सोलहवां है और नीचे उनचासवां है, तो कक्षा में कुल कितने छात्र हैं? यानी दोस्तों उसका सोलहवां स्थान है तो ऊपर पंद्रह रहे होंगे और नीचे से उनचासवां है दोस्तों अड़तालीस रहे होंगे नीचे। अब इनको यदि आप जोड़ेंगे तो आपका सही उत्तर आ जाएगा।
तो इसका राइट आंसर दोस्तों हमारा आएगा चौंसठ। ये दोस्तों सोलहवें स्थान पे है तो यहाँ पर एक काउंट किया जाएगा। यदि आप इसको जोड़ेंगे तो आपका चौंसठ आंसर आएगा। अगला देखिए अट्ठारहवां क्वेश्चन, उस समूह को ज्ञात कीजिए जो उस ऊपर वाले दोस्तों दिए गए समूह के समान है। तो इसका राइट आंसर दोस्तों हमारा ऑप्शन बी होगा, बारह, चौबीस और छत्तीस। अगला देखिए, यदि छः मई को इतना था तो छः मार्च 2004 को कौन सा दिन होगा? इसका राइट आंसर दोस्तों हमारा सोमवार आएगा। अगला देखिए सौवां क्वेश्चन, अगर आम को अमरूद कहा जाता है तो फलों का राजा कौन सा है? दोस्तों फलों का राजा अमरूद है, आम है वैसे तो, और आम को अमरूद कहा जाता है, तो ऑप्शन बी दोस्तों हमारा सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये हमारा सॉल्यूशन रहा प्रैक्टिस सेट नंबर जीरो तीन का। यदि आपने और प्रैक्टिस सेट दोस्तों नहीं देखे हैं तो आप लोग दोस्तों उनको जाकर जरूर देखिए, आपके बहुत काम आने वाले हैं। बाकी दोस्तों अगले प्रैक्टिस सेट नंबर जीरो चार में आपको मिलेंगे शनिवार या रविवार को। तब तक के लिए दोस्तों आप सभी को धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।